तो हमने स्टार्ट किया था Maths 1 जो की है Algebra ठीक है और उसमें हम देख रहे थे Chapter No.2 तो क्या था हमारा Quadratic Equation जिसमें हमने Practice Set 2.1 को कवर किया आज हम लोग करने वाले हैं Practice Set 2.2 तो देखते हैं इसको तो हमारा Question No.1 हमको क्या दिया है Solve the following Quadratic Equation by Factorization तो देखो Factorization से Related हमने Class 8 में भी Questions को Solve किया है तो अगर आप लोग को नहीं याद होगा तो कोई बात नहीं हम लोग मान के चलेंगे कि भूल गए हैं या हमने पढ़ा ही नहीं था तो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं तो देखो Solve the following का मतलब क्या है कि Equations आपको दिये हैं और उन Equations को Solve करके आपको Solution लाना है Quadratic Equation तो यहाँ पर आपको क्या करना है इन Quadratic Equations को Solve करके आपको किसकी Value Find करनी है तो X की Value और X की Value Find करनी है मतलब X का Root Find करना है हमको Root Value Find करनी है याद है 2.1 में हमने देखा था कि हमको Root Values दी हुई थी Equations की Root Values मतलब हम लोग को X की Values दी हुई थी कुछ 1 या-1 फिर यह Values हम लोग क्या कर रहे थे Equation में substitute कर रहे थे और Equation को किसके बराबर ला रहे थे तो Is equals to 0 के बराबर ला रहे थे तो वो हमारे Root Values थे तो वहाँ पर Practice Set 2.1 में हमको Root Values दी हुई थी लेकिन यहाँ पर हमको क्या करना है? Quadratic Equation, इन Equation को हमको Solve करना है और Root Values हमको Find करनी है ठीक है? और किस मेथड से करना है तो Factorization Method में हम लोग क्या करते हैं? तो Splitting करते हैं क्या करते हैं splitting करते हैं हम लोग अब splitting का क्या मतलब होता है यह हम लोग पहले अपने equation से समझेंगे तो start करते हैं अपने equation number 1 से तो यहां हमारा equation number 1 क्या दिया है तो x square minus 15x plus 54 ठीक है तो हमारा यहां पर जो भी game है यह middle वाले term पे हम अपना game खेलते हैं game खेलते हैं मतलब equation को solve करते हैं किस के basis पे तो यह middle वाले term के basis पे अब इसके लिए आपको क्या करना है तो सबसे जरूरी चीज़ यह है कि आपको tables आने चाहिए ठीक है अब यहां पे मैं tables तो आप लोग को होता है तो यह सब छोटे मोटे tables आप लोग को पता रहना चाहिए तो देखो इसमें हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले तो आप लोग equation को standard form में है या नहीं यह देखोगे तो हमारा standard form क्या है ax square plus bx plus c is equal to 0 तो x square वाला term पहले आएगा फिर x to the power 1 वाला term पहले फिर उसके बाद x वाला term और फिर हमारा constant value is equal to 0 तो हमारा यह general form में रहना चाहिए ठीक है तो general form क्या होता है फिर से देख लेते हैं ax square plus bx plus c is equal to 0 तो यह हमारा general form है और इसी form में हमारा equation होना चाहिए और अगर नहीं है तो हम लोग पहले उसको general form में arrange करेंगे तो general form के बारे में हम लोग उने first lecture में ही समझाता क्या होता है और जो equation हम लोग arrange करते हैं तो सारे values किधर होते हैं तो left hand side में और right hand side में क्या होता है तो right hand side में होता है हमारा is equal to 0 तो यह बात आप लोग याद रखना है यह basic चीज़ quadratic equation का तो हमारा पहला question हम लोग देखते हैं तो देखो यहाँ पे x square वाला कोई भी coefficient दिया नहीं है तो जब कोई भी coefficient नहीं होता है कोई भी number नहीं होता है तो हम लोग क्या मानते हूं वाँ पे तो वाँ पे होता है 1 ठीक है तो x square का coefficient क्या है 1 तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं पहला term थर्ड term से हम लोग multiply करते हैं मतलब x square का coefficient क्या है 1 1 को आप किस से multiply करोगे तो 54 से किस से 54 से तो 54 से हम multiply करेंगे और sign क्या है यहाँ पे plus है और यहाँ भी plus है तो plus into plus ठीक है अब यह 54 आप देखोगे कि कौन से table में आता है तो इसको हम लोग split करेंगे 54 को इस तरह से कि जिस भी table में यह आए उसको add करने पे या subtract करने पे हमको क्या मिले तो यह middle वाला term मतलब 15 मिले तो 54 हमारा कौन से table में आता है पहले तो आता है 6,9 जा और फिर आता है 9,6 ठीक है दोनों में आता है तो हम लोग क्या करते हैं बड़े वाले term को पहले लिखते हैं क्योंकि दोनों को अगर आप देखोगे तो सेम ही है लेकिन यहाँ पे आप क्या करोगे जो bigger term है मतलब bigger value है 9 तो 9 को आप पहले लिखोगे और उसके बाद आप क्या लिखोगे 6 को लिखोगे ठीक है तो यह वाले equation को हम लोग देखते हैं अब हम अपने इस equation को solve करते हैं तो हमने क्या सीखा था कि पहले coefficient को किस से multiply करते हैं तो c वाले term से तो ax plus bx ax square plus bx plus c is equals to 0 तो a को किस से multiply करोगे आप c से तो यहाँ पे अगर हम multiply करें तो हमको क्या मिलेगा 154 तो यह मिलेगा 54 ठीक है 1 into 54 तो कितना मिला? 54 और क्या मिलेगा? plus का sine तो plus का sine क्यों? तो देखो इधर x के पास भी plus है और 54 के भी पास plus है तो plus into plus plus and 154 जा 54 तो यह हमको मिला अब इसको आपको split करना है तो split कैसे करोगे? ऐसे terms को देखो जिसको plus करने या minus करने पर क्या मिलता है आपको तो 15 मिलता है तो ऐसा कौन सा term है जिसके table में 54 आता है तो 9 6 9 6 54 आता है तो क्या लिखोगे 9 6 अब हमें देखना है कि क्या करेंगे इनको sign देना है आपको तो जो bigger वाला term होता है न दोनों में से जो greater term होता है तो greater कौन सा है 9 तो 9 को किसका sign मिलेगा 15 के पास जो sign है न वो वाला sign आप किसको दोगे तो greater term को तो 9 का sign क्या हो जाएगा minus अब हमें देखना है कि 6 को कौन सा sign देंगे तो देखो इदर अगर आप इसको plus दे दोगे तो minus plus क्या हो जाएगा minus और आपको क्या करने पड़ेगा minus और जब दोनों को minus करोगे तो आपको क्या मिलेगा 5 लेकिन हमको लाना क्या है 15 ऐसाट करो कि इन दोनों को plus करने या minus करने पर हमको क्या मिले 15 और जब इन दोनों को multiply करो तो आपको क्या मिले 54 तो 9 6 आ कितना होता है 54 लेकिन अगर दोनों को माइनस करोगे तो क्या मिलेगा 5 लेकिन हमको चाहिए कितना 15 इसलिए हम लोग क्या करेंगे दोनों को प्लस प्लस करने पे कितना मिलेगा आपको तो 15 मिलेगा लेकिन हमको देखना है कि 6 को हम लोग कौन सा साइन देंगे तो 6 को जो sign हम लोग देंगे तो वो किस basis पे देंगे तो देखो इधर 9 का sign क्या है minus और 54 का sign क्या इधर plus तो आप क्या करोगे plus into minus कितना होता है minus तो 6 के पास जो sign होगा वो कौन सा होगा तो minus का sign कौन सा sign minus का sign हम लोग देंगे ठीक है तो अगर नहीं समझ में आ तो कोई बात नहीं हम लोग 2-3 question करेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा तो एक बार और देखते हैं देखो पहला coefficient थर्ड coefficient से आप क्या करोगे multiply करोगे तो 154 हमको कितना मिला 54 लेकिन इसको sign कौन सा आएगा plus क्यूंकि 1 का भी sign प्लस है और 54 का भी sign प्लस है तो जब आप coefficients को multiply करते हो तो signs भी आपस में multiply हो जा रहे हैं तो plus into plus कितना होता है तो plus तो हमको मिला plus 54 अब इस 54 को आपको split करना है तो split कैसे करोगे यह देखो कि यह किस table में आता है तो यह आता है हमारा 9 6 और 6 9 ठीक है तो दोनों एक ही term है तो पहले हम लोग किसको लिखते हैं bigger term को लिखते हैं जो greater है उसको लिखते हैं तो हमने पहले 9 को लिखा फिर 6 को लिखा अब 9 को कौन सा sign हम लोग देंगे जो middle व 9 को अब हमें देखना है कि 6 को हम लोग कौन सा sign देंगे तो आपको ऐसा sign देना है कि दोनों को आप या तो plus करो या minus करो तो आपको क्या मिले 15 और दोनों को multiply करो तो आपको क्या मिले plus 54 तो देखो हम लोग 6 का sign किस basis पे decide करेंगे तो 54 को जो sign है और 9 का जो sign है दोनों sign को हम लोग क्या कर देगे, into कर देंगे, तो plus into minus क्या होता है, minus तो 6 का sign क्या होगा, minus, तो अब देखो यहां पे, minus 9 और minus 6 minus 9 minus 6, तो minus minus क्या होता है, plus, तो इसको plus करोगे तो आपको क्या मिलेगा, 15 और bigger number sign, तो minus 15, तो देखो यह वाला हमको sign मिल गया इधर add करने पर और फिर minus 9 into minus 6 अब गर आप करो तो क्या मिलेगा 9, 6, 54 और minus minus plus तो मुझे पता है ये sign को लेके लोगों बच्चों को mentally problem होता है बट ये तो आपको समझना पड़ेगा ठीक है तो minus minus जब into करोगे नो तो sign हो जाता है plus, sign change हो जाता है लेकिन जब हम लोग plus और minus करते हैं न तो sign change नहीं होता है बाकी उसका जो behavior होए वही रहेगा, minus minus ब्लस ही होगा लेकिन जब plus करोगे तो sign किसका दोगे, bigger number का लेकिन वही जब हम लोग multiply करते हैं तो ये system नहीं होता है माइनस, माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, तो ये बात आप समझ ले न, ठीक है, अब हम लोग इसको लिखेंगे कैसे, तो देखो, हमको क्या मिला है, माइनस 9, माइनस 15, तो इसको हम लोग लिखेंगे, एक्स स्क्वेर, आप देखो, 15, 15 एक्स की जगा पे पहले आप क्या लिखोगे, माइनस 9, एक्स, और माइनस 6, एक्स, प्लस 54, इस इक्वर्स टो 0, तो हमने ऐसा क्यू लिखा, क्यूंकि हमने 15 को जब स्प्लिट किया था, तो हमको ये ही मिला था, ठीक है, माइनस 9 एक्स, मिलता है आपको 15 एक्स, तो 15 एक्स की जगा पे आप लोग क्या लिखोगे, तो ये जो दो टर्म्स आपको मिलेते वो लिखोगे, अब हम लोग इसको क्या करेंगे, तो देखो, पहले आप लोग देखोगे कौन से वाले टर्म्स को, तो पहले सिर्फ इन दोनो टर्म्स को द देखेंगे, तो इसको देखो, यहां पर हमको दिया है x square minus 9x, तो इसको x square को कैसे लिख सकते हैं, x into x minus 9 into x, ऐसे लिख सकते हैं, अब दोनों में से आपको क्या common दिख रहा है, तो x हमको common दिख रहा है, तो x को एक time लिखो, ठीके, तो यहां से x निकल गया, तो क्या बचा, x, और यहां से x common हमने ले लिया, तो अब क्या बचा, minus 9, यह हमारे पास हुआ, तो यहां पर हम लोग लिख सकते हैं, x, फिर x minus 9, ठीके, तो यह किस तरह से आया, यह अभी हमने समझा, अब हम लोग देखते हैं, अपने इस वाले time को, ठीके, तो यहां हमको क्या दिया है, 6x plus 54, तो यह जो minus है, इसको बाहर लिख लो, ठीके, और यहां पर आप क्या लिखोगे, तो देखो, यहां पर हमको दिया है, 6x plus 54, तो इसको मैं लिख सकते हूं, 6x को लिख सकते हैं, 6 into x, प्लस 54 को split करो, तो कैसे लिख सकते हो, 6 into 9, या 9 into 6, कुछ भी लिख सकते हो, तो दोनो में आपको क्या common दिख रहा है, तो 6 हमको यहां पर common दिख रहा है, यहां भी, तो मान लो कि 6 को अगर बाहर लिख दिया, common लेके, तो अंदर क्या बचा, x plus 9, ठीके, x plus 9, लेकिन अब यहां पर plus नहीं आएगा, plus क्यों नहीं आएगा, क्योंकि हमने क्या कर दिया, यहां पर minus को बाहर लिख दिया तो जब आप bracket के बाहर minus लिखते हो न, तो जो ये वला sign है, ये change हो जाता है तो ये हमेशा याद रखना अगर यहाँ पे plus होता और यहाँ पे आप plus लिखते, तो यहाँ का sign as it is रहता लेकिन यहाँ पे minus आगया और minus अगर आप bracket के बाहर ले रहे हो तो यहाँ पे जो sign रहता है वो change हो जाता है तो कैसे change हो जाता है तो plus है तो minus हो जाएगा और अगर minus रहता तो अंदर क्या हो जाता plus तो यह चीज़ दिमाग में हमेशा रखना ठीक है तो देखो हमने क्या किया 6 को common ले लिया तो अंदर क्या बचा x minus 9 is equal to 0 ठीक है तो यह कैसे आया यह अभी अपने समझा तो जब हम common minus बाहर ले लेते हैं तो जो यहाँ का sign होता है c वाले term के साथ उसका sign bracket के अंदर change हो जाता है वही अगर यहाँ पे minus रहता तो यहाँ पे sign क्या हो जाता plus q क्यों कि देखो minus 6 into x यह हो जाएगा minus 6x और फिर minus 9 दिया है तो minus minus plus और 6,9 जा 54 तो यह वाला term हमको मिला जो उपर है ठीक है तो यह चीज ध्यान में रखना अब इसको कैसे करोगे तो देखो यहाँ पे x minus 9 और x minus 9 दो time आया है तो दोनों में से अगर आप common ले लोगे एक time लिखो तो कैसे लिखोगे x minus 9 और remaining क्या बचा हमारा x minus 6 बचा तो उसको एक साथ लिख लो एक bracket में x minus 6 is equal to 0 ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे आप यह वाले term को पहले 0 से compare करो और फिर इस वाले term को 0 से compare करो तो compare क्यों करना है देखो दोनो multiple है तो दोनों में से कोई एक term तो 0 होगा मान लो यहाँ पे हमको thousand मिल रहा है तो यह वाला term obviously 0 होगा तभी तो हमको is equal to 0 मिल रहा है या फिर मान लो कि अगर यह वाला term हमको 0 मिलता है तो हो सकता है यह वाला term 5 हो तो 0 into 5 कितना आ रहा है तो 0 दोनों multiple में से कोई एक term 0 हो रहा है तभी हमको क्या मिल रहा है is equal to 0 क्यों क्यों कि जब multiplication में जब आप किसी number को 0 से multiply करते हो तो वो आपको क्या देता है is equal to 0 तो 0 का table तो सबको पैता ही है ठीक है अब हम यहाँ क्या करेंगे यह जो bracket वाले term से इनको पहले 0 से compare करेंगे और x की value निकालेंगे तो देखते हैं देखो x x minus 9 is equal to 0 लेंगे पहले तो x की value हमको क्या मिलेगी तो यह जो minus 9 है यह यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा plus 9 तो यह मिलेगा हमको 9 ठीक है फिर x की दूसरी value क्या है तो x minus 6 को भी हम लोग 0 से compare करेंगे तो x की value यहाँ हमको क्या मिलेगी तो यह minus 6 जब यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा plus 6 तो हमको मिला x is equal to 6, ठीके, तो अब यहाँ देखो, x is equal to हमको पहले क्या मिला है, 9, तो अगर मैं x की जगह पे 9 रखूँ, यहाँ पे और यहाँ पे भी, ठीके, यहाँ पे भी 9 रखोगे और यहाँ पे भी, तो यहाँ क्या मिला, 9 minus 9 is equal to 0 into 9 minus 4 कितना मिला हमको, तो 9 में से 4 गया तो 3, तो 0 into 3 कितना होगा, 0, तो यही तो मैंने कहा था कि multiple में दोनों में से कोई 1 term 0 होगा, तब ही तो हमको 0 मिल रहा है, ठीके, अगर आप क्या करोगे, कि x की जगह पे, x की 2 value हमको मिली थी, 9 और 6, तो 9 रखके हमने देख लिया, अब x की जगह पे आप 6 र 9 गया तो minus 3 और 6 में से 6 गया तो 0, ठीके, तो minus 3 into 0 कितना मिलेगा आपको, 0 ही मिलेगा, तो यहां हमने देखा कि जो 9 है और 6 है, यह क्या है, रूट है quadratic equation का, तो आप कैसे लिखोगे, 9 and 6 are the roots of quadratic equation, तो हमको बस इतना ही करना था इसमें, तो देख लो एक बार अच्छे से इसको, ठीक है, किस तरा हमने किया है, तो हम लोग क्या कर रहे थे, first term को last term से multiply किये, तो हमको क्या मिला, 54, अब 54 को आपको split करना है, ऐसे कि उसको plus करो या minus करो, क्या मिलना चाहिए, आपको middle वाला term मिलना चाहिए, ठीक है, तो हमें कैसा split किया, 54 को, तो 9, 6 are 54 मिला, अब इसके signs को आप देखोगे, तो bigger number sign को middle वाले term का sign मिलेगा, और minus और इसको, दोनो sign को आप multiply करोगे, तो जो भी sign आएगा, वो किसको जाएगा, तो smaller term को, उसके बार हमने उसको split किया, तो x square की जगा पे x square रखा, 15x की जगा पे हमने क्या रखा, तो जो हम लोगों ने split किया था, वो value आया, plus 54, तो यहां से हमको x common मिला, तो बचा क्या bracket में, x minus 9, फिर यहां पे minus 6 हमने common ले लिया, तो bracket में क्या बचा, x minus 9, ठीक है, तो देखो, एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना, यह जो bracket वाला term मिल रहा है, आपको same ही मिलना चाहिए, जो यहां पे आ रहा है, वही चीज़ यहां पे भी आना चाहिए, और अगर नहीं आ रहा है, इसका मतलब आपने equation को solve करने में, यहां पे split करने में कोई तो गड़वडी की है, तो इस बात का ध्यान रखना कि यह जो term आ रहा है bracket में, वो क्या होना चाहिए, दोनो term सेम होना चाहिए, ठीक है, तो equation को देख लो, एक बार अच्छे से किस तरह किया है, फिर हम लोग अपने second equation को देखते हैं, तो हमारा equation number 2 हमको क्या दिया है, x square plus x minus 20, ठीक है, तो अब देखो, यहां पे जो a वाला term है, a वाला term मतलब a x square वाला term है, तो उसका coefficient क्या है, कुछ नहीं दिया है, मतलब 1, b का भी coefficient कुछ नहीं दिया है, तो b के जगा पे भी क्या आएगा, 1, और c coefficient क्या दिया है, हमको minus 20, तो हम लोग यहां क्या करेंगे, first term को किस से multiply करेंगे, तो third term से, first term को किस से multiply करना है, third term से, तो हमको क्या मिलेगा यहां पे, तो 120 is a 20, और किसका sign तो minus sign, minus sign क्यूँ, तो देखो, यह plus 1 है और यह minus 20 है, तो plus into minus क्या होता है minus and 120 is 20 तो यह हो जाएगा minus 20 मतलब plus 1 into minus 20 आपको क्या देगा minus 20 ठीक है तो यहाँ पे जो आएगा वो क्या आएगा minus 20 अब आपको क्या करना है इस minus 20 को करना है split और इस तरह से split करना है कि जो इसको plus करो या minus करो मतलब जो split करने पे आप लोग को numbers मिलेंगे तो उस number को अगर आप plus कर रहे हो तो क्या मिले आपको 1 मिले क्योंकि यहाँ का coefficient क्या है 1 और अगर minus कर रहे हो तो भी आपको क्या मिलना चाहिए 1 ही मिलना चाहिए तो ऐसा कौन सा table आता है जिसमें 20 आता है और उसको plus या minus करने पे आपको क्या मिले 1 तो देखते हैं 20 किस किस table में आता है तो पहले तो आता है 10 2 जा ठीक है 10 2 जा कहलो या 2 10 जा कहलो बात एक ही है लेकिन जब आप 10 को plus करो देखो bigger number को किसका sign आता है middle वाले term का अगर हम इसको plus करें और plus into minus क्या होता है minus तो इसको minus करें तो 10 minus 2 कितना होता है 8 मिलता है और अगर हम दोनों को plus करेंगे तो कितना मिलेगा 12 तो 1 से तो नहीं मिल रही है तो ये वाला term तो हम लोग नहीं लेंगे ठीक है अब क्या बचा हमारे पास 5 forza ठीक है तो अब देखो 5 forza 4 forza भी होता है लेकिन हम लोग किसको रखते हैं बड़े वाले term को पहले रखते हैं तो 5 को किसका sign जाएगा तो ये middle वाले term का sign जाएगा तो 5 को plus का sign देदो ठीक है अब minus 4 का I mean 4 का sign किस पर depend करता है तो इन दोनों के sign पर depend करता है तो कैसे 5 के साथ कौन सा sign है plus का और 20 के साथ कौन सा sign है minus का तो आप क्या करोगे दोनो signs को multiply करो minus into plus minus into plus क्या होता है तो minus तो 4 के साथ कौन सा sign आएगा minus का sign तो ये आप लोग को समझा कैसे हम लोगों ने split किया तो हम लोगों ने first term और third term को multiply किया तो हमको मिला minus 20 minus 20 को आपने split किया 5 into 4 में तो जब आप इसको क्या करोगे minus करोगे तो आपको क्या मिल रहा है 1 और जब आप दोनों को multiply कर रहे हो तो आपको क्या मिल रहा है 20 तो दोनों condition satisfy कर रहा है तो आप equation में put करते हैं तो ये आएगा हमारा x square अच्छे से लिखते हैं x square और इसकी जगा पे हम लोग क्या लिखेंगे plus 5x minus 4x फिर minus 20 is equals to 0 यह हम लोग ने लिख लिया अब आप किसको compare करोगे तो ये दोनों terms को compare करोगे दो-दो terms उठाओगे तो अब देखो हमें क्या दिया है x square plus 5x x square plus 5x तो देखो इदर x square plus 5x है तो इसको हम लोग लिख सकते है x into x plus 5 into x तो दोनों में कौन सा term common है तो x हमको common दिख रहा है तो x को हम लोग बाहर common निकाल लेंगे तो bracket में क्या बचेगा x plus 5 अब आप देखो जब आप x into x करो तो क्या हो जाता है x square और x into 5 करोगे तो 5x तो यह वाला term हमको मिल गया split करने पर यही जो था हमारा ठीक है तो यह वाला हम लोग लिखेंगे तो यहाँ पर कैसे आएगा तो यह आएगा x और फिर bracket में x plus 5 ठीक है अब यहाँ देखो minus है तो यहाँ पर minus लिख लो और थोड़ा space देखे bracket लिखते है ठीक है तो bracket में कौन सा sign आएगा बाहर minus आया है तो जो c वाले term का sign है वो क्या हो जाएगा change तो अंदर क्या हो जाएगा plus यह हम लोग ने अभी first question में सीखा था कि जब बाहर minus sign आ रहा है तो c वाले term का जो sign है वो क्या हो जाता है bracket के अंदर change अगर यहाँ minus है तो यहाँ plus आ जाएगा और अगर यहाँ plus होता तो यहाँ पर क्या हो जाता minus लेकिन कब जब bracket के बाहर तो इसको किस तरह से लिख सकते है तो देखो 4x है और sign को अभी द्यान मतलो 20 तो 4x को लिख सकते है 4 into x और इसको क्या लिख सकते है 4 into 5 तो दोनों में 4 हमको common दिख रहा है तो 4 एक टाइम लिखो और x और plus 5 ठीक है bracket के अंदर plus हमने लिखा था न तो x plus 5 तो यह देखा तो इसको कैसे लिखो गया यहाँ पे common आएगा 4 और bracket में आएगा x plus 5 अब is equals to 0 तो हम लोग ने क्या देखा था कि यह जो bracket वाले term है न दोनों जो यहाँ पे आ रहा है वही term यहाँ भी आना चाहिए अगर नहीं आ रहा है तो मतलब यहाँ पे आप लोग ने कुछ तो गड़बड कर दी है तो ध्यान देना कि यह term क्या है same है तो अब हम लोग क्या करेंगे जो common है उसको एक time लिखते है x plus 5 ठीक है और क्या remaining है तो x minus 4 5 is equals to 0 तो x बराबर कितना मिल गए हमको minus 5 तो x बराबर मिला क्या minus 5 फिर compare करो x minus 4 को तो x की value क्या मिल गई हमको 4 ठीक है तो यहाँ पे हम लोग क्या कह सकते है x की value हमको मिल गई minus 5 और 4 तो 5 and 4 are the roots of quadratic equation तो ऐसा हम लोग बोल सकते हैं न तो देख लो पूरा equation एक बार अच्छे से तो यह हमको equation दिया हुआ था x square plus x minus 20 तो हमने क्या किया पहले और third term को multiply किया तो हमको क्या मिला था minus 20 फिर दोनों को split किया हमने तो इस तरह से हमको मिला तो इसको एक बार अच्छे से देख लो और समझ लोगी किस तरह से solve वो है ठीके फिर हम लोग अपने next question की तरह बढ़ेंगे और हाँ यह जो last में हम लोग लिखते हैं न statements तो यह जरूर लिखना कि हम लोग को x की value जो मिली है वो क्या है हमारे roots हैं किसके तो quadratic equation के तो यह statement जरूर लिखना ठीक है तो question number one के first और second question को हमने देख लिया अब देखते हैं अपना जो दिया हुआ है third equation तो हमारा third equation क्या है 2y square plus 27y plus 13 is equal to 0 तो यहां भी हम लोग क्या करेंगे जो y square का coefficient है तो y square का coefficient क्या है 2 और हमारा c वाला term कौन सा है 13 तो first term को multiply करोगे किस से यह last वाले term से ठीक है तो जब 13 को 2 से आपने multiply किया तो कितना आएगा three two's are six और two one's are two twenty six तो अब देखते हैं इसको देखो जब two को आप 13 से multiply किये तो आपको क्या मिला twenty six twenty six और देखो दोनो positive है यह भी plus है यह भी plus है तो plus into plus क्या होता है plus तो twenty six को किसका sign आएगा प्लस का अब इसको factorize करो तो factorize कैसे करोगे तो twenty six किसके किसके table में आता है तो पहले तो आता है thirteen into two तो देखो जब thirteen और two को आप plus कर रहे हो तो कितना मिल रहे है fifteen और जब thirteen और two को minus कर रहे हो तो कितना मिल रहे है eleven तो plus या minus करने पर क्या आपको twenty seven मिल रहे है तो नहीं, तो ये वाला term तो हम लोग नहीं लेंगे अब 26 कौन से टेबल में आता है, तो वो खुद के ही मतलब 26 into 1, तो देखो जब 26 है और 1 तो bigger number को किसका sign मिलता है, तो ये middle वाले term को जो sign है, तो 27 का sign क्या है, यहाँ पे plus तो 26 को किसका sign मिलेगा, प्लस, और यहाँ पे जो 1 था 26, 1 जा, तो 1 का sign किस पे depend करता है, तो plus into plus तो plus into plus क्या होता है, हमारा, plus तो 26 plus 1 कितना होता है, 27, और 26 into 1 कितना होता है, तो 26 तो हमको अपना factorization मिल गया, क्या, तो 26, 1 जा plus और plus का sign, तो यह समझा होगा आपको, अब इसको हम लोग लिखेंगे कैसे, तो 2 y square, एक मिनाट अच्छे से करते हैं, तो यह हो जाएगा हमारा 2 y square plus 27 की जगा क्या लिखोगे, 26 y plus y plus 13 is equals to zero, यह हमने लिखा, अब हम क्या करेंगे, starting का यह दो term और यह दो no term, इनको compare करेंगे, तो इन में से common निकालो, तो कैसे निकालोगे तो देखो, यह वाले term को जब आप देखते हो, तो हम लोग 2 y square को कैसे लिख सकते हैं, 2 into y into y plus 26 y को कैसे लिख सकते हो, तो 13 into 2 into y, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, यह वाला step आपको दिखानी की ज़रुत हैं, मैं समझाने के लिए बता रहे हूं, तो यह आपको खुद से अपने दिमाग में करना चाहिए, कि क्या हम लोग common लेंगे, तो देखो, यहाँ पे क्या है, 2 है, यहाँ भी 2 है, यहाँ पे y है, और यहाँ पे एक y है, तो हम लोग क्या common ले सकते हैं, 2 y, अब बचेगा क्या, जब यह वाला common आ गया और यह common आ गया, तो bracket में क्या बचेगा, y plus 13 ठीक है तो हम लोग क्या लिखेंगे 2Y Y plus 13 तो इसके जगह पर हम लोग क्या लिखेंगे तो हम लिखेंगे 2Y और bracket में Y plus 13 अब यहां से देखो plus और दोनों में से क्या आपको common दिख रहा है तो देखो यहां पर Y है और यहां पर 13 है तो आप क्या common लोगे तो 1 common लेंगे ऐसे situation में क्या common लेते हैं 1 ठीक है और bracket में क्या आएगा Y plus 13 is equal to 0 ठीक है तो देखो यह वाला bracket और यह वाला bracket हमको same मिला और हमने क्या सीखा था कि हमको यह same ही मिलना चाहिए अगर same नहीं हुआ तो मतलब उपर आपने कुछ तो गड़बड़ी करिए तो इसलिए यह same आना चाहिए अब हम लोग क्या करेंगे दोनों को common है तो एक बार लिखेंगे Y plus 13 और remaining जो है उसको एक bracket में लिखो 2 Y plus 1 is equal to 0 अब क्या करेंगे पहले यह bracket को 0 से compare करो फिर यह वाला bracket 0 से compare करो तो करते हैं तो देखो Y plus 13 is equal to 0 तो Y की value क्या मिली हमको minus 13 तो यह Y की एक value मिल गई फिर दूसरा वाला term 2 Y plus 1 इसको 0 से compare करो तो क्या मिलेगा Y minus 1 upon 2 ठीक है तो minus 1 upon 2 कैसे तो 2 Y यह वाला plus 1 यहां जाएगा तो minus 1 हो जाएगा और यह multiplication में है तो 1 के पास जाएगा तो divide तो Y की value हमको क्या मिल गई minus 1 upon 2 तो देखो हमारे पास Y की 2 values है 2 values मिल गई अगर मैं पहले वाले में Y के जगा पे 13 लिखो minus 13 लिखो और यहां पे भी minus 13 लिख देंगे तो इसको देखो एक बार roughly बताती हूँ कैसे होगा पहला है हमारा Y plus 13 और दूसरा क्या है दिया है हमको 2 Y plus 1 is equals to 0 तो मैंने क्या कहा था कि equals to 0 है का मतलब क्या है यह दोनों term multiplication में है और हमको मिला है is equals to 0 तो multiplication में हमको value 0 कब मिलता है जब multiple दोनों में से कोई एक multiple क्या होगा 0 तो अगर पहला value हम लोग Y is equals to minus 13 रखे तो यह क्या हो जाएगा minus 13 plus 13 into 2 into minus 13 plus 1 ठीके तो यह term आपको क्या मिलेगा 0 into यह पूरा bracket मानलो मैंने ऐसे ही as it is उतार दिया तो 0 में किसी भी चीज़ को आप multiply करोगे तो क्या मिलेगा आपको 0 ही तो यही चीज़ तो हमने यहाँ पे देखा कि जब हमको इस तरह से दिया हुआ है तो इसका मतलब दोनों में से कोई एक term क्या है हमारा 0 तो जो हमारे root values है ठीक है quadratic equation के जो root values हमको find करने थे वो हमको मिल गए क्या है तो minus 13 और minus 1 upon 2 तो इसका मतलब क्या है कि जब minus 13 या minus 1 upon 2 को आप इस equation में put करोगे न तो ये आपकी equation को satisfy करेगा satisfy करने का मतलब क्या है कि पूरे equation की value आपको क्या मिलेगी 0 is equals to 0 हाला कि वो step आपको करके देखनी की जरूरत नहीं है क्योंकि y is equals to ये जो root values हमको मिली है ये हमको यही बताता है कि जब दोनो values में से या तो आप इसको put करो या इसको put करो कहाँ पे तो equation में तो equation की value क्या हो जाएगी 0 is equals to 0 ठीक है तो हम लोग इस तरह से लिख सकते minus 13 and minus 1 upon 2 are the roots of the quadratic equation तो ये हमको मिला अपने equation का solution ठीक है तो द्यान से देख लो एक बार अच्छे से तो ये हमारा equation number 3 है और हमने किस तरह से उसको factorize किया है और हमको अपना root value मिला है of the quadratic equation तो हमारा third question ये है अब हम लोग देखते हैं अपने fourth equation को ठीक है तो third equation को अच्छे से देख लो और copy कर लो अपने notebook में तो हमें दिया हुआ fourth equation क्या है तो 5m square is equal to 22m plus 15 ठीक है तो देखो पहला, second और third ये हमने किया और हमने क्या देखा कि ये हमारे standard form में ही arranged थे तो आपको यहाँ पे कुछ करने की जरुरत नहीं पड़ी आपने बस root values निकाल लिए लेकिन जो question number 4 है हमें जो दिया हुआ equation क्या ये standard form में है तो standard form क्या है हमारा ax square plus bx plus c equals to 0 तो अगर आप compare करो तो क्या ये आपको standard form में दिख रहा है तो बिल्कुल भी नहीं ये हमारे standard form में बिल्कुल भी नहीं है तो हमने क्या सीखा था standard form में कब होता है जब right hand side में आपको क्या मिलना चाहिए 0 कोई भी value नहीं सिवाए 0 के और अगर कोई value दिख रही है तो आप पहले तो उसको उठा के उसके अपने जगा पर फेको अपने जगा पर फेकने का मतलब right hand side से उठा के इसको पटक दो left hand side में ठीक है तो हम लोग करते हैं इसको तो हमारा fourth equation इस तरह है तो सबसे पहले हम लोग इसको क्या करेंगे arrange करेंगे standard form में तो standard form क्या है हमारा compare करोगे किस से compare with ax square plus bx plus c equals to 0 तो ये कैसे लिखेंगे हम लोग तो ये लिखेंगे 5m square और ये वाले terms कहां आ जाएंगे इस side तो 22m है तो ये हो जाएगा minus 22m और plus 15 है तो क्या हो जाएगा minus 15 is equals to 0 तो ये मिल गया हमको क्या अपना equation अब इस equation को आप solve करोगे factorization method से ठीके तो ये इतना step आपको समझा होगा क्या करना है अगर standard form में नहीं है तो सबसे पहले आप quadratic equation के standard form में उसको arrange करो तो equation को standard form में arrange करने के बाद अब आप यहाँ पे क्या use करोगे तो अपना factorization method ठीके तो factorization method में हमारा क्या था first term को multiply करोगे किस में तो last term में तो 15 को किस से multiply करोगे 5 से तो 15 5 होता है 75 ठीके अब देखो यहाँ पे है plus sign और यहाँ पे है minus sign तो plus into minus क्या होता है minus तो 75 के साथ किस का sign आएगा तो minus का sign तो अब आप आगे देख लेते हैं हम लोग तो देखो 15 5 होता हमने किया तो हमको क्या मिला minus 75 यह हमको मिल गया अब हम लोग क्या करेंगे तो अब हम इसका factorization देखेंगे कि यह किस table में आता है तो पहले देखो पहला इसका हमने देखा कि 15 5 हमको मिला 75 ठीक है तो 15 को 5 में अगर आप plus करोगे तो आपको क्या मिलेगा 20 वही अगर 15 को 5 से minus करोगे तो क्या मिलेगा आपको 10 तो हमको क्या चाहिए 22 तो 15 तो हमारा नहीं होगा अब आपको देखना है कि यह किस table में जाता और अगर आपको table नहीं आता तो एक simple सा जो हम लोग पढ़ते आएं वो क्या है तो देखो इदर 75 है अब इसका factor आप निकालोगे तो unit place पे 5 है तो किस table से जाएगा यह तो 5 से तो 5 वन्जा 5 और फिर बचा क्या जब 7 में से 5 चला गया तो 2 तो 2 और 5 25 फाइव 5 जा 25 ठीक है अब 15 भी किस table में जाता है तो 5 के table में जाएगा तो 5 3 जा 15 और 3 किस table में जाएगा तो 3 खुद के table में तो जो common वाले term है उनको पहले multiply करो तो क्या आएगा 25 और फिर ये 3 ठीक है तो हमको क्या मिला 25 त्रीजा भी क्या होता है 75 होता है तो देख लो इसको 25 त्रीजा क्या होता है 5 त्रीजा 15 और 3 त्रीजा 6 प्लस 1 7 तो ये होता है फिर देखो हमको middle term चाहिए क्या तो 22 अगर आप 25 में से 3 को माइनस करते हो तो आपको क्या मिलता है 22 मिलता है ना तो हम बोल सकते हैं कि हमारा 75 का फेक्टराइजेशन हमको मिल गया क्या तो 25 त्रीजा तो इसको देखो अब तो हमारा फेक्टराइजेशन क्या मिला 20 एक मिनिट 25 त्रीजा अब हमको sign put करना है तो bigger number को किसका sign जाता है तो middle वाले term का तो ये आएगा minus और अब smaller number को किसका sign आता है तो आप bigger term और product जो हमारा है उसको क्या करोगे उनके sign को आपस में multiply करोगे तो minus into minus क्या होता है plus minus into minus हमको मिलता है is equals to plus तो 3 को किसका sign मिलेगा plus sign तो ये तो हमको मिल गया अब हम क्या करेंगे अपने values को substitute करो जो आपको मिला है तो कैसे करोगे तो 5m square 5m square minus 25m plus 3m minus 15 is equals to 0 तो ये middle वाले term की जगह पे आप क्या रखोगे जो हमारा factorization हमको मिला था वो हम रखते हैं अब हम क्या करेंगे दो-दो terms को उठाएंगे और compare करेंगे पहले इन दोनों को compare करो फिर इसको compare करो तो दोनों मेंसे हमको क्या मिल रहा है common तो 5 को common निकाल सकते हैं यहां से 5 और 25 को हम लोग क्या लिखते हैं 5 into 5 तो इसमें से 5 common आ गया और m common आ गया तो यहां पे क्या बचा है m minus 5 ठीके तो ये एक बार देख लेते हैं कैसे आया तो देखो हमारा क्या है 5 m square minus 25 m तो 5 m square को मैं लिख सकते हूं 5 into m into m और minus 25 को लिख सकते हैं 5 into 5 into m तो यहां से देखो एक 5 इधर common आया एक इधर हमको common मिल गया फिर m इधर भी है m इधर भी है तो दोनों में हमको 5 m 5 m common मिल रहे तो हम लोग एक बार लिख सकते हैं common बाहर अब जो common वाल हैं उनको आप हटा दो तो bracket में क्या मिलेगा आपको यहां पे m minus और 5 तो यह हमको मिलता है न तो यह हमने देखा किस तरह हमने common यहां पे remove करके फिर लिखा है अपना अब हम देखते हैं कौन सा अपना second वाला term तो second term क्या है तो 3m minus 15 तो देख लो इसको भी यह है 3m minus 15 ठीक है तो देखो 3 into m minus इसको लिख सकते हो 3 into 5 3 5 is 15 होता है तो देखो यहां से 3 आ गया यहां से 3 आ गया तो 3 लिख लो तो अंदर क्या बचेगा m minus 5 यह बचा तो वही हम लोग यहां पे लिखेंगे तो देखो यहां पे जो यह वाला sign है न हम लोग bracket के बाद में लिखते हैं इस वाले sign को तो यहां पे आएगा plus और जब bracket के बाहर plus आ गया तो bracket के अंदर sign change होगा क्या तो नहीं होगा हम लोग ने यही सीखा था कि जब हम लोग यहां पे बाहर plus sign लेते हैं तो यह वाला sign change होता है क्या तो नहीं होता है लेकिन वही अगर यह minus होता तो क्या हो जाता यह वाला sign change हो जाता तो हमारा क्या बाहर आया common 3 bracket में बच गया m minus 5 is equals to 0 ठीक है अब देखो हमने देखा था कि यह जो bracket हमको मिलता है common मिलना चाहिए common हमको मिल गया तो common मिला है तो अब हम क्या करेंगे इसको one times लिखते हैं तो m minus 5 और remaining क्या है 5m plus 3 is equals to 0 अब क्या करेंगे एक-एक bracket को 0 से compare करेंगे तो करते हैं m minus 5 is equals to 0 तो m की value क्या मिलेगी हमको 5 फिर दूसरा वाला compare करो तो 5m plus 3 is equals to 0 तो m की value इदर क्या मिलेगी minus 3 upon 5 तो हम लोग को 2-2 value मिल गई तो हम लोग क्या बोल सकते हैं अब तो अब हम लोग बोल सकते हैं कि 5 and minus 3 upon 5 are the roots of the quadratic equation तो हमको यही find करना था roots of the quadratic equation तो वो हमने find कर लिया तो देख लो equation को एक बार अच्छे से तो पहले हमने क्या देखा था कि यह हमारे standard form में नहीं था तो हमने क्या किया उसको standard form में arrange किया ठीके और एक बार आपने standard form में arrange कर लिया तो standard form क्या है हमारा ax square plus bx plus c is equal to 0 एक बार आपने उसमें arrange कर लिया तो उसके बाद हम लोग क्या use करेंगे तो अपना factorization method यूज करेंगे और equation को solve करेंगे तो इसको एक बार अच्छे से देख लो कैसे हुआ है ठीक है और solve करने के बाद last में हमको क्या मिल गए अपना root of the quadratic equation तो m square है ठीक है जो variable है उसपे square की value है तो इसलिए हमको जो m की value मिलेगी वो कितनी मिलेगी तो 2 मिलेगी क्योंकि square है linear equation में आपने देखा था कि variable x होती थी और उसपे value मतलब जो degree होती थी एक ही होती थी तो x की कितनी value हमको मिलती थी एक ही मिलती थी लेकिन यहाँ पे हमारे पास variable पे power कितना है 2 तो इसलिए हमको variable का जो value मिल रहा है वो कितना मिलता है 2 ठीक है अब हम देखते हैं अपना next question तो अब देखो question number 4 देख लिया अब 5 देखते हैं हम लोग तो 5 क्या दिया है 2x square minus 2x plus 1 upon 2 is equal to 0 तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि यह मैंने लिखा है ठीक है पहले से नहीं लिखा हुआ था multiplying both side by 2 दोनो side मतलब यहाँ भी 2 से multiply करोगे भले आपको 0 मिले लेकिन multiply तो करना है अब क्यू करना है हमको हमें इसको simplify करना है और अपने standard form मतलब ax square plus bx plus c में इसको arrange करना है तो यहाँ c के जगह पे हमको क्या दिया है 1 upon 2 ठीक है factor में आ गया है तो अब हम लोग क्या करेंगे यह जो नीचे denominator में हमको 2 मिला है इसको हटाएंगे तो यहाँ पे 2 divide में है तो हम लोग क्या करेंगे 2 से multiply करेंगे 1 upon 2 को 2 से multiply करेंगे लेकिन सिर्फ इसमें ही आप multiply नहीं करोगे बाकी लोग भी तो हैं यहाँ पे साथ में बुरा मान गये तो क्या करोगे आप यह 2 को सब में multiply करोगे तो कैसे होगा देखो multiplying both side by 2 तो यह हमको हो जाएगा 2 into 2x square minus 2 into 2x plus 2 into 1 upon 2 is equals to 0 into 2 करोगे तो वह ऐसे भी हमको 0 ही मिलेगा फिर भी देख लो ठीक है तो यह देखो यह आपको क्या मिलेगा 4x square फिर यह हमको क्या मिलेगा 4x और यहाँ से 2 से 2 कट जाएगा तो क्या मिलेगा 1 is equals to 0 to the 0 ठीक है तो हमको अपना equation क्या मिला तो 4x square minus 4x plus 1 is equals to 0 तो यह हमको मिल गया अपना equation अब इस equation को हम लोग कैसे solve करेंगे तो factorization method यूज करके तो यह एक बार और समझ लो देखो हमको यहाँ पर denominator में 2 मिल गया है तो यह जो factor में value मिली है तो हमको नीचे से 2 हटाना है तो नीचे से 2 हटाने के लिए आप क्या करोगे 2 से multiply करोगे क्यूंकि divide में दिया है और divide में दिया रहता है तो आप क्या करते हो multiply करते हो तो सिर्फ इस एक term में हम multiply करेंगे नहीं हम क्या करेंगे सारे terms में multiply करेंगे दोनो side तो multiply both side by 2 तो हमने जब multiply करके देखा तो हमको क्या मिल गया 4x square minus 4x फिर 2 से 2 कर गया तो plus 1 और 0 में 2 को multiply करोगे तो आपको क्या मिलेगा 0 तो equation हमको क्या मिल गया 4x square minus 4x plus 1 अब हम क्या करेंगे factorization तो factorization कैसे तो first term multiply into last term तो 4 वन्जा 4 तो क्या लिखोगे 4 वन्जा 4 मिला ठीक है और sign क्या होगा तो यहाँ पे plus है और यहाँ भी plus है यहाँ plus sign यहाँ भी plus sign तो sign आपका 4 का क्या होगा तो यह plus ही रहेगा अब इसका factor करो ऐसे कि आपको add या subtract करने पे क्या मिले यह middle वाला term ठीक है हमने starting में ही सीखा था कि factorization में जो भी game है वो पूरा किस पर depend करता है तो middle वाले term पे पूरा equation आपकी middle वाले term पे ही depend करता है तो देखो यहाँ पे है हमारा minus 4 तो 4 का ऐसा factor बताओ ऐसा कोई table बताओ जिसको आप plus करोगे तो आपको 4 मिलेगा तो एक ही दिमाग में आ रहा है बहुत simple है तो 2 टूजा तो 2 टूजा अब इन 2 को sign क्या देना है तो देखो पहले वाले 2 का तो हमको पता है कहां से आता है यह वाला sign यहाँ पे चला जाता है तो पहले वाले का तो यह देख लिए हमने अब दूसरे वाले का इसको sign क्या मिलेगा तो minus into plus minus sine तो अब देखते हैं आगे तो इतना आप लोग को समझ में आगया होगा कैसे factorization हुआ ठीक है तो देखो minus 2 minus 2 तो minus minus क्या होता है plus तो minus 2 minus 2 क्या होता है हमारा minus 4 तो इनको add करने पे हमको यह वाला value मिल रहे हैं और जब इनको आप multiply करोगे तो आपको ये वाला value मिलेगा 2 to the 4 और minus into minus plus तो ये समझा होगा अब हम क्या करेंगे अपने factorization पे आते हैं जो काम है हमारा तो आप इसको करो 4 x square 4 x square minus 2 x minus 2 x plus 1 is equal to 0 तो अब हम क्या करेंगे दो-दो terms को उठाओ ठीक है तो दोनों में से आपको क्या common दिख रहा है तो देख लो एक बार फिर से इसको याँ पे है हमारा 4 x square minus 2 x तो इसको कैसे लिख सकते हो 2 into 2 2 into 2 x into x minus 2 into x तो अब इसमें आपको क्या common दिख रहा है तो देखो यहाँ 2 है यहाँ 2 है यहाँ x है यहाँ पे भी x है तो क्या लिखोगे 2 x common लिख लो bracket में क्या बचा 2 x minus 1 तो यह हमको मिला तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे 2 x और bracket में 2 x minus 1 तो देखो जब आप multiply करोगे तो 2 x into 2 x क्या मिलेगा 2 2 is a 4 और x into x x square फिर 2 x into 1 करोगे तो 2 x मिला और minus तो यह वाला term हमको मिल जा रहा है फिर देखो यह वाला term तो हमको कुछ common लेने जैसा दिखनी रहा है इसमें कुछ common नहीं है तो जब कुछ भी common नहीं रहता है तो क्या आता है 1 ठीक है और minus 1 minus q क्योंकि यहाँ पे sign क्या है minus देखो जब यह वाले term में से हम लोग common निकाल लेते है तो यहाँ पे जो बाहर sign आता है वो कौन सा आता है तो इस वाले term का sign बाहर आ जाता है तो अब देखो यहाँ पे बाहर minus आ गया है तो bracket में sign क्या हो जाएगा तो bracket में भी sign change हो जाएगा change क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है वो क्या है? plus है इसको सही से लिखते है तो यह हमारा plus sign है तो जब बाहर minus आता है तो यहाँ वाला sign क्या हो जाता है? change हो जाता है यही तो हमने सीखा था कि जब bracket के बाहर minus आता है तो जो last वाला term का sign होता है वो क्या होता है? bracket में आते ही change हो जाता है तो यहाँ पे plus है तो bracket में क्या हो जाएगा minus तो क्या हैगा 2x minus 1 is equals to 0 अब multiply करके देखो अगर confusion हो रहा हो तो 1 into 2x क्या हैगा minus 2x फिर minus into minus क्या हो जाएगा plus और 1, 1 is a 1 तो ये वाला value हमको दोबारा से मिल गया ठीक है अब क्या करेंगे common ले लो तो 2x minus 1 एक साथ लिख लो और 2x minus 1 दोनों bracket हमको क्या मिला है, सेम ही मिल गया है तो अब क्या करोगे दोनों को compare करो हाला कि value हमको सेम ही मिलेगी तो 2x minus 1 is equals to 0 तो x की value क्या मिलेगी 1 upon 2 और यहाँ पे भी अगर आप देखो 2x minus 1 equals to 0 तो x की value हमको क्या मिल गई 1 upon 2 तो दोनों value हमको मिल गई common तो जब हमको x की values मिल गई तो मतलब क्या हमको हमारा root मिल गया अब root क्या है, दोनों value सेम ही मिले हमको 1 upon 2 and 1 upon 2 are the roots of the quadratic equation तो यह समझ में आ गया होगा आपको कैसे करना तो पहले तो हमने क्या किया हमको factor में दिया था तो पहले हमने दोनों side को multiply कर दिया 2 से ताकि यह जो denominator में 2 आया है वो हम लोग eliminate कर सके, खतम कर सके तो हमने जब 2 से multiply कर दिया तो हमारा equation क्या बन क्या है था 4x square minus 4x plus 1 is equal to 0 फिर हमने factorization method use किया और solve किया तो हमको अपना root of the quadratic equation मिल गया, क्या है वो 1 upon 2 and 1 upon 2 तो देख लो इसको अच्छे से एक बार और सिफ देखने का ही काम मत किया करो साथ-साथ में आप लोगों भी notebook में लिखते जाये करो ताकि आप लोगों को भी क्या हो जाये तो practice होता रहा है और मेरे करने के बाद आप लोगों भी खुद से किया करो practice ताकि आप लोगों को भी और easy लगे वो करने में तो अब अपना last लास्ट नहीं मतलब question number 1 का 6th question देखते तो देखो अब भी जैसे हमने question number 5 अपना किया तो 6th भी हमारा कुछ उसी manner में दिया है तो यहाँ पर denominator में हमको क्या दे दिया है x दे दिया है लेकिन हमको equation अपना simple करना है किस form में तो ax square plus bx plus c is equal to 0 ठीक है तो पहली बात तो यह simple भी नहीं है हमारे standard form में भी यह arranged नहीं किया हुआ है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इसको simplify करो और उसके बाद इसको अपने standard form में arrange करो तो simplify करने के लिए हम लोग क्या करेंगे तो देखो denominator में x दिया है मतलब divide में x दिया है तो इस x को हटाना है तो x को हटाने के लिए आप क्या करोगे x से ही multiply करोगे तो x से multiply जब करोगे तो यह हट जाएगा लेकिन लेकिन आप सिर्फ ये वाले term में तो x से multiply करने ही सकते आपको क्या करना होगा सब में x से multiply करना होगा तो क्या लिखोगे multiply both side by x तो ऐसे लिख लिख लिए हमने multiply both side by x तो जब x से आप multiply करोगे तो आपको क्या मिलेगा कैसे मिलेगा तो देखो 6 into x 6 x तो दिया है 6 x into x minus 2 upon x into x is equal to 1 into x दोनों side होगा ना multiply तो देखो ये क्या बन जाएगा हमारा 6 x square minus ये x से ये x कट यहाँ बचेगा 2 is equal to 1 x बोल दो या x लिख लो कोई बात नहीं ठीक है अब हम क्या करेंगे इसको arrange करेंगे arrange in standard form तो इस तरह से statements भी आप लोग लिखना ठीक है तो arrange किया तो equation क्या मिल गया हमको 6 x square फिर उसके बद कौन सा term आता है x वाला तो minus x minus q क्योंकि यहाँ पे plus x है equals 2 के दूसरे side आएगा तो minus हो जाएगा और minus 2 is equals to 0 तो ये हमको मिला अपना equation जो हमें चाहिए था तो देखो ये हमको standard form में arranged दिया नहीं था हमने क्या किया कि denominator से x अटाने के लिए पहली बात तो हमने दोनों side multiply कर दिया x से जब दोनों side आपको multiply हो गया x से तो हमको इस तरह से equation मिला था ठीक है 6x square minus 2 is equals to x अब इसको हमको क्या करना था arrange करना है standard form में तो standard form हमारा कौन सा तो ax square plus bx plus c ठीक है ये standard form में 10 बार बोल चुके आपको अभी तक तो याद हो जाना चाहिए चाहिए था क्या ठीक है तो standard form में जब हमने arrange किया तो हमको क्या मिल गया 6x square minus x minus 2 is equals to 0 अब हमारा आगे का काम क्या है वो तो आप लोग को पता ही है तो factorization करना तो आप बिना देरी किया फटा-फट करते है ठीक है इतना हम लोग कर चुके तो अब तक तो practice होई गया होगा तो पहले term को multiply करोगे किसमें? last term में तो 6 to the 12 और sine कौन सा? तो देखो ये plus है और इधर minus है तो plus into minus minus तो minus 12 अब factorization करो तो 12 कौन सी table में आएगा जिसको आप plus करो या minus करो तो आपको 1 मिले x के पास 1 है न? तो एक ही चीज़ दिख रहा है मुझे तो 4,3 जा 12 ठीक है? 6,2 जा भी होता है 2,6 जा भी होता है लेकिन जाब उसको plus और minus करोगे तो आपको 1 नहीं मिलेगा तो एक ही term दिख रहा है क्या? 4,3 जा तो क्या लिखोगे? 4,3 जा तो 4 को bigger वाले number को किसका sign जाता है? तो middle term का तो यह क्या आएगा? minus ठीक है? और 3 को किसका sign आएगा? तो देखो minus into minus plus तो यह हो जाएगा plus ठीक है? अब देखो जब 4 में से 3 को आप minus करोगे तो आपको क्या मिलेगा? minus 1 bigger number sign के साथ तो minus 1 और minus into plus क्या होता है? minus और 4,3 जा 12 तो product करने पर हमको 12 मिला और minus करने पर हमको middle वाला term मिल गया ठीक है? अब आगे का काम करते हैं अपना तो क्या हैगा? 6 x square minus 4 x plus 3 x minus 2 is equals to 0 अब इसमें से आप लोग क्या common ले सकते हो? तो देखो पहला हमको क्या दिया है? 6 x square minus 4 x तो इसको आप किस तरह से लिख सकते हो? 2 into 3 x into x minus 4 को लिख सकते हैं हम लोग 2 into 2 into x ठीक है? अब देखो यहाँ पे यह 2 common ले लो x को common ले लो तो bracket में क्या बचा? 3 x और यहाँ बच गया 2 तो आप इदर क्या लिखोगे? तो यहाँ पे आएगा हमारा 2 x फिर 3 x minus 2 तो यह कैसे आया? समझ में आया ना अप लोग को? यह हमने जस्ट अभी यहाँ पे किया ठीक है? तो इसको थोड़ा छोटा करके लिखते हैं बहुत बढ़ा लिख दिया स्पेस भी नहीं होगा तो यह कैसे आएगा? 2 x और bracket में क्या है? तो 3 x minus 2 3 x minus 2 अब यहाँ पे आएगा plus अब देखो इन दोनों में common लेने जैसे हमको कुछ दिखनी रहा है तो जब कुछ भी common नहीं आता है तो क्या common आता है? 1 क्यूंकि 1 के table में तो वो आही जाएंगे तो 1 को आप ले सकते हो common क्यूं 1 को common? तो देखो अला कि यह नहीं बता फिर भी बता देखे तो 3 x को कैसे लिख सकते हो? 1 3 x और 2 को कैसे लिख सकते हो? 1 into 2 तो आपको क्या चीज common दिख रहा है? इसमें 1 तो 1 को common ले लिया तो क्या बचा? 3 x minus 2 बचा ना तो यही काम तो हमने यहाँ पे किया था 1 को common ले लिया था तो 1 को common लिया तो क्या बचा? 3 x minus 2 अब minus 2 क्यूं? वाला साइन जैसा रहता है वैसा लिख देते हैं अब क्या करेंगे? common वाले brackets को एक साथ लिखते हैं तो 3 x minus 2 और क्या बचेगा? 2 x plus 1 is equal to 0 अब एक-एक brackets को compare करो पहले इसको 0 से compare करो फिर इसको compare करो तो हमको क्या मिलेगा? तो यह कैसे करोगे? 3 x minus 2 is equal to 0 तो x की value क्या मिल जाएगी? हमको 2 upon 3 2 upon 3 मिलेगी न? यह 2 इदर जाएगा तो plus हो जाएगा plus 2 और यह 3 यहाँ पर multiply में यहाँ जाएगा तो 2 के साथ divide हो जाएगा तो 2 upon 3 हमको मिल गया अब दूसरा compare करो तो दूसरा क्या दिया है हमको? 2 x plus 1 equals to 0 अब इसको compare करो तो x is equals to minus 1 upon 2 तो minus 1 क्यो? तो यह plus 1 इदर गया तो minus 1 और 2 इदर multiplication में इदर जाएगा तो 1 के साथ divide हो जाएगा तो x की value हमको क्या मिल गई? minus 1 upon 2 तो हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं 2 upon 3 and minus 1 upon 2 are the roots of quadratic equation ठीक है? तो हमको अपने x के 2 values मिले तो x के 2 values क्यों मिलते हैं? क्योंकि x पे power कितना होता है? greater 2 तो यह चीज आपको दिमाग में रखनी है x की power 2 होती है इसलिए हमको x की 2 values मिलती है तो 2 roots क्या मिले? 2 upon 3 and minus 1 upon 2 are the roots of quadratic equation जो हमने find करना रहता है तो देख लो एक बार equation को अच्छे से किस तरह से हम लोग ने find किया है? ठीक है? तो इसको एक बार और समझ लो देखो हमको कुछ इस तरह से equation दिया था denominator से x अटानिक लिए multiply करोगे x both side तो जब multiply किया तो हमको अपना equation कुछ ऐसा मिला था ये standard form में नहीं था तो हमने क्या किया? पहले इसको arrange किया standard form में standard form ax square plus bx plus c is equal to 0 के form में तो arrange करने के बाद हमको ये equation मिला था और equation मिलने के बाद फिर हम लोगोंने क्या किया? अपना factorization method यूज करके तो देख लो एक बार अच्छे से तो practice set 2.2 में factorization method यूज करके हमको quadratic equation को solve करना था मतलब roots लाने थे अपने variables के तो हमने इस में से question number 1 के 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th और 6th 6 equations को हमने solve करके देख लिया है अब हमारे पास कितने equations बचे हैं तो 7, 8, 9, 10, 11, 12 मतलब 6 और बचे हुए जिसको हम लोग अपने next video में cover करेंगे इसी में करेंगे तो बहुत जादा lengthy हो जाएगा और हो सकता है सर के उपर से चला जाए इसलिए पहले तो ये जितने भी 6 हमने equations को solve किये हैं आप लोग खुद से भी एक बर practice करो ताकि आप लोग को और अच्छे से समझ में और और जादा practice हो जाए तो question number 7 तो कुछ खासा नहीं है इसमें हम लोग को filling the blanks ही करना है जो बहुत मज़ा आता है करने में जादा कुछ मेहनत भी नहीं रहता है फिर बाद में 8, 9, 10, 11, 12 यह सब हम अपने next lecture में cover करेंगे till then keep practicing and keep learning thank you, bye bye